डेली डेली हम अपनी क्लास अटेंड करते हैं और अपने अनुभव को शेयर करते हैं और भी हमारे लीडर्स के अनुभव को लेते हैं और उनके माध्यम से हम अपने बिजनेस को विस्तार देते हैं, क्योंकि जब तक हम सीखेंगे नहीं तब तक हम जीतेंगे नहीं। और बताया जाता है कि लर्न इज द अर्न. जब हम लर्न करेंगे तभी हम बेहतर एक अर्न कर पाएंगे। और इस जूम पे हमारे जितने भी लीडर्स आते हैं उनका अपना एक अनुभव होता है और अपने अनुभव को शेयर करते हुए हम एक दूसरे से सीखते हुए अपने अपने फील्ड में जो हमें कठिनाइयां आ रही होती हैं उन कठिनाइयों का भी सामना कर सकते हैं। क्योंकि ये टाइम कोविड का चल रहा है, सर्दी का मौसम है, इस पर बहुत सारे लीडर्स जो हमारी प्रैक्टिकली मीटिंग हो पाती है वो भी नहीं हो पा रही, लेकिन इस जूम के माध्यम से जो हमारा एक्साइटमेंट है, जो हमारी नॉलेज है, वो कम नहीं होनी चाहिए। इस जूम के माध्यम से वो सारी चीजें हमें मिल पा रही हैं और कितना आसान हो गया है आज इस बिजनेस को करना कि हम अपने घर पर बैठे हुए, हम अपने क्लिनिक पर बैठे हुए अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि नॉलेज सबसे इंपॉर्टेंट है। और जब हमारी नॉलेज बेहतर होगी तो हम अपने बिजनेस को कभी भी रन कर सकते हैं। तो ये जूम के माध्यम से हमें मिलती है। हमारे महान गुरुजी अजय सर हैं जो डेली कुछ ना कुछ नया विस्तार से बताते हैं और उन्होंने आयु 64 के ऊपर बहुत अच्छे से स्टडी किया और अपनी मीटिंग्स में बताया। हम उसको अपनी फैमिली में यूज कर सकते हैं, अपनी फैमिली में इस्तेमाल कर सकते हैं, हम अपने आप को यूज कर सकते हैं, जिससे आने वाली जो समस्या है उसको दूर कर सकते हैं। और आयु 64 अब फ्रेंचाइजियों पे आ चुका है। बहुत कम प्राइस में बहुत ही बेहतर दवा हमें मिल रही है और एक ऐसी बीमारी की जो बीमारी आजकल एक बहुत तेजी से क्रेज कर रही है अपनी मार्केट में, उसने देश विदेश को, तो हम उनसे बच सकते हैं।
दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि आज टियांस के माध्यम से हमने भी अपनी लाइफ को चेंज किया है। टियांस में आने से पहले मैंने भी, मेरा एक छोटा सा केमिस्ट था और मैं केमिस्ट को चलाता था। और जैसे कि आज और भी लीडर्स हैं, और भी लोग हैं, और भी डॉक्टर्स हैं हमारी टीम में, हर आदमी कहीं ना कहीं सक्सेस होता है अपनी लाइफ में, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ उस टाइम पे अपने आप को सोचते हैं कि हम बहुत फ्री हैं, बेहतर इनकम कर रहे हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ तब तक है जब तक हम वहाँ हैं। मैं टियांस में आने से पहले मैं खुद एक सक्सेसफुल इंसान था, अपनी लाइफ में मानता था, क्योंकि एक छोटा मोटा मकान था वो मैंने अपने दम पे बनाया था, एक कार मेरे पास थी वो मैंने अपने दम पे बनाई थी और सब कुछ बेहतर चल रहा था। पांच भाइयों में सबसे बेस्ट मैं अपना काम कर रहा था। जितने भी मेरे फ्रेंड सर्किल थे, जो मेरे साथ स्टूडेंट थे, पढ़े थे, उन सब में मैं आगे था और मैं अपने आप के अंदर एक अलग ही एटीट्यूड रखता था कि मैं अपने अंदर अपने आप को एक सक्सेसफुल इंसान मानता था। लेकिन दोस्तों, मैं आपको सच बताऊं, मेरे सामने बिल्कुल एक डार्कनेस थी। क्यों? क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मैं उन लोगों में सबसे आगे था जिन लोगों में, जो लोग मेरे टच में थे, क्योंकि हमारी सोच बहुत बड़ी नहीं थी। हमारी सोच अपनी शॉप और अपने घर तक थी, उस हिसाब से हम आगे थे। लेकिन जैसे ही हम धीरे-धीरे नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस में आए, तब हमें लगने लगा कि हम सबसे लास्ट में हैं, हम सबसे पीछे हैं। क्यों? क्योंकि एक से बढ़कर एक इंसान मार्केट में पड़ा है, एक से बढ़कर एक नॉलेज वाला इंसान है और हम कुछ नहीं है। बहुत बड़े-बड़े लोग हैं जो इनकम कर रहे हैं। टियांस में आने के बाद हमें एक अलग ही लाइफस्टाइल मिला, वो सारी चीजें मिली जो हमारा या हर एक इंसान का एक सपना होता है। हमें स्टार्टिंग में एक पहला टूर मिला चाइना का, जो हम लाइफ में कभी नहीं कर पाते, जो हम लाइफ में कभी नहीं कर पाते। और मोस्टली इस जूम पैनल पे 31 पार्टिसिपेट हैं और मैं अगर गलत नहीं हूं तो मैं बताना चाहूंगा कि इनमें से कोई भी लीडर अपना पैसा खर्च करके चाइना घूमने नहीं जाएगा।
उसके बाद हमें सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड का टूर मिला। तो मैं बताना चाहूँगा, इस जूम पैनल पर जितने भी लीडर्स हैं, मोस्टली ज्यादातर कोई भी लीडर अपना पैसा खर्च करके सिंगापुर, मलेशिया, थाईलैंड नहीं घूमने जाना चाहेगा, क्योंकि पहला नंबर हम पर है नहीं है, पहला नंबर हम पे वो पैसा है नहीं है। दूसरा कि बहुत सारे लीडर हैं इस जूम पैनल पे, उन पर बहुत अच्छा पैसा है, लेकिन हम जाना नहीं चाहेंगे। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि पैसा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ये बताना चाह रहा हूं कि हम जाएंगे नहीं, हम इतना पैसा खर्च करके घूमने नहीं जाएंगे। Thank you Savana ma'am, thank you. लेकिन दोस्तों, इस टियांस के माध्यम से हमें देश विदेश घूमने का मौका मिला, हमारी सोच डेवलप हुई। हमने सोचा कि अभी तक जो थे हम तो वो सबसे लास्ट में थे, हम हमारी कोई गिनती नहीं थी। बेशक हम अपनी डॉक्टरी की कुर्सी पे बैठते थे, मरीज हमारे पास आते थे, लेकिन हम कौन से पेशेंटों को देखते थे, हम कौन से लेवल के डॉक्टर थे, हम अपने आप को, अपना खाका हमने तैयार किया। तो हमने निकाला कि हम उस जगह बैठते थे कि कहीं कोई छापा फापा ना मार दे, कि कहीं, क्योंकि बड़ी सोसाइटी में हम बैठ ही नहीं सकते, बड़ी सोसाइटी में हमारे पास कोई डॉक्टर, कोई पेशेंट आएगा ही नहीं दवा लेने, क्योंकि जितना हम जानते हैं उससे बेहतर तो वो लोग खुद ही जानते हैं। तो हम वहीं बैठते थे जहां बिल्कुल इंटीरियर इलाका होता था। लेकिन दोस्तों, आज टियांस के माध्यम से हमने अपने आप को डेवलप किया, उस माहौल में गए जिस माहौल से हमें बहुत कुछ सीखने को मिला, और धीरे-धीरे हमने भी अपने आप को चेंज करना स्टार्ट कर दिया। क्योंकि अक्सर मैंने सुना है, आप लोगों ने भी सुना होगा कि धीरू भाई अंबानी जब पेट्रोल टंकी पर काम करते थे तो 5 रुपए मिलते थे उनको, लेकिन वो हफ्ते में एक बार 50 रुपए की चाय पीने जाते थे। यानी वो ये सोचना चाहते थे, ये जानना चाहते थे, ये जितने अमीर आदमी हैं आखिर इनके थॉट्स क्या होते हैं, ये सोचते क्या हैं, आखिर ये अमीर कैसे होते हैं। तो उनको वहां से उनको एक माहौल मिला। और दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, इस जूम पे हर एक लीडर के अंदर वो क्वालिटी है। ऐसा नहीं कि हम ही सब कुछ कर गए, सफी सर ही सब कुछ कर गए, पांडे सर ही सब कुछ कर गए। हर एक लीडर के अंदर बेहतर क्वालिटी है, आपके अंदर हमसे भी बेहतर क्वालिटी है, आप हमसे भी बेहतर इंसान हो, आप हमसे भी बड़ा बिजनेस कर सकते हो, लेकिन फर्क थोड़ा सा है, माहौल नहीं मिल पाता हमें, हमें माहौल नहीं मिल पाता। और अगर माहौल मिलता है तो हम उस माहौल में ढलना नहीं चाहते, हम उस माहौल में रहना नहीं चाहते। और जब माहौल मिलेगा ही नहीं, माहौल में रहेंगे नहीं, माहौल में ढलना नहीं चाहेंगे, तो मेरे दोस्तों क्या हम उस सोच को बना पाएंगे कभी जो हमारे पांडे सर की सोच है, जो हमारे मिस्टर ली की सोच है, जो हमारे सफीक सर की सोच है? क्योंकि आपने सुना होगा खरबूज को देख के खरबूज को कलर आता है, तो हम जब खरबूज के साथ रहेंगे नहीं, उन खेती में रहेंगे नहीं, उस माहौल में रहेंगे नहीं, तो हमारे ऊपर कलर कहां से आएगा? हमें एक माहौल के अंदर रहना पड़ेगा, हमें पॉजिटिव माहौल में रहना पड़ेगा, उस संगत में रहना पड़ेगा जहां लोग कामयाब हो रहे हैं। लेकिन दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, आज हर आदमी, हर आदमी इस टियांस से ज्यादा भी मेहनत करते हैं। टियांस के लीडर्स कोई मेहनत नहीं करते हैं। मैं बताना चाहूंगा, सिर्फ और सिर्फ उनकी जो मेहनत है वो सिर्फ टाइम के पंचुअल हैं, वो टाइम के पंचुअल हैं और टाइम पे पंचुअल बनने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत ज्यादा कोई मेहनत नहीं है। क्या मेहनत है? सुबह नहाए धोए, फ्रेश हुए, अच्छे कपड़े पहने और अपने सेंटर पर बैठ गए, ये मेहनत है। सुबह नहाए धोए, फ्रेश हुए, अच्छा सा बैग लिया, अच्छे कपड़े पहने और कहीं जाके मीटिंग में बैठ गए, मीटिंग अटेंड की। जहां जाएंगे वो आपको रेस्पेक्ट देंगे, जो लेके जा रहे हैं आपके साथ आपके लीडर्स वो आपको रेस्पेक्ट देंगे। क्या ये मेहनत है? इस जूम पैनल पे या और भी अदर लोग जो बिजनेस कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, मैं सच बताऊं दोस्तों, हमसे, हमसे 20 गुना ज्यादा मेहनत करते हैं वो, हमसे 20 गुना ज्यादा मेहनत करते हैं और लास्ट में, लास्ट में वो अपने आप को अकेला महसूस करते हैं।
धीरे धीरे वो एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, उनको कोई पूछने वाला नहीं होता। लास्ट में रिटायरमेंट होने के बाद उनको बहुत अकेला महसूस होता है, क्योंकि मोस्टली जो उनके बच्चे होते हैं, जॉब लग जाती है, शादी हो जाती है, बाहर चले जाते हैं, फिर बाद में भी हस्बैंड वाइफ दोनों रह जाते हैं अकेले, उनको बहुत अकेला महसूस होता है और धीरे धीरे बीमारियों से गिरफ्त हो जाते हैं। डिप्रेशन का शिकार सबसे बड़ा शिकार होता है और वहां से बीमारियां स्टार्ट होती हैं मेरे दोस्तों। और अगर टियांस की बात की जाए तो टियांस में कितनी मेहनत कर रहे हैं हम, अच्छे कपड़े पहनते हैं, अच्छे लीडरों के साथ घूमते हैं, अच्छी गाड़ी पर घूमते हैं, थोड़े दिन बाद अगर आप पैसा ज्यादा आया तो कार ले लेते हैं। तो ये मेहनत है। मेरे को तो नहीं मेहनत लगती, मेरे को सिर्फ माहौल लगता है कि माहौल चेंज करना पड़ेगा हमें। सबके थॉट्स अलग-अलग हो सकते हैं अपने, लेकिन जो मेहनत आज हम कर रहे हैं इससे 10 गुना 20 गुना मेहनत हम अपने अपने फील्ड में करते हैं जहां से हम निकल के आए हैं, और वहां हम अकेले दम पे करते हैं। लेकिन आज इस टियांस के अंदर इस जूम पैनल पे सुबह ही 10 बजे लोग आते हैं, सारी मीटिंग्स स्टार्ट हो जाती है हमारे। और कितना खूबसूरत बिजनेस है कि कोई सिखाने की जरूरत ही नहीं पड़ती किसी को, कोई पैसा ही नहीं देते सीखने का हम। और हमारे लीडर्स इतने प्यार से सिखाते हैं, इतने प्यार से सिखाते हैं कि कहीं कोई बात हमारे लीडर्स को गलत ना लग जाए, बिल्कुल अपने बच्चों की तरह सिखाते हैं। वो चाहते हैं कि हम कामयाब हो जाएं, वो हमें कामयाब करना चाहते हैं। लेकिन दोस्तों आज हम, आज हम अपने आप को नहीं देखते हैं, हम सामने वाले को देखते हैं कि आखिर ये हमसे बार-बार क्यों कह रहे हैं, ये बार-बार क्यों कह रहे हैं। मैं आपको सच बताना चाहूंगा मेरे दोस्तों कि आज हम और आप बहुत शुक्रगुजार हैं उस गॉड के, उस खुदा के, कि हम एक बेहतर लीडर की टीम में वर्क कर रहे हैं, हम बेहतर लीडर्स की निगरानी में वर्क कर रहे हैं। वरना आज बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं कि सिर्फ और सिर्फ वो अपने आप को देखते हैं, अपने चेक बनाने को देखते हैं और वहाँ काम करते हैं जहाँ, जहाँ से उनका चेक बन सकता है। लेकिन आज हमारे सफीक सर हैं, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है, जहाँ से उनको जरूरत है वहीं चले जाते हैं, जो बुलाना चाहे वहाँ चले जाते हैं, उन्हें कोई बीकर से, कोई बड़ी लैब से कोई मतलब ही नहीं है। और हम एक ऐसे लीडर्स के साथ अगर वर्क नहीं कर पाए मेरे दोस्तों, यहाँ पे किसी को कोई मोटिवेशन नहीं दिया जा रहा, लेकिन मेरे दोस्तों ये बताना जरूरी है कि अगर हम अपनी लाइफ में सीरियस नहीं हुए तो कब सीरियस होंगे मेरे दोस्तों। अगर हम आज सीरियस नहीं होंगे तो कब सीरियस होंगे? क्योंकि ये टाइम, ये टाइम वापस आने वाला नहीं है। टाइम की सुई बहुत तेजी से चल रही है और हम और आप सब लोग कामयाब होना चाहते हैं। ऐसा नहीं है, हमारे लीडर जितने भी जूम पैनल पे हैं बहुत ही बेहतर लीडर हैं, डेली टाइम से आते हैं, सीखते भी बहुत कुछ हैं। लेकिन दोस्तों कोई टारगेट नहीं है, इसका कोई टारगेट नहीं है। सीखते भी हैं, डेली जूम पे भी आते हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें भी बताते हैं, लेकिन जो हमारा मेन फोकस है वो है बिजनेस। बिजनेस जिसके लिए आज ये जूम पैनल बनाया गया है, जिसके लिए हम और आप एक जगह एकत्रित होते हैं डेली, क्योंकि पैसा एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है लाइफ में। पैसा लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है और हम, हमको पैसा ही नहीं आएगा तो मेरे दोस्तों हम कितने समय तक टिक पाएँगे? और पैसा आएगा हमारे बिजनेस से, पैसा आएगा हमारी, हमारे खुद के काम करने से, पैसा आएगा हमको इस बिजनेस के प्लान को सीखने से। मेरे दोस्तों आज हम डायरेक्ट सेलिंग के बिजनेस में हैं, सेल्स के सेक्टर में हैं। सेल तो हमें करना पड़ेगा, चाहे हम एक परचूनी की दुकान लेके बैठे हैं, चाहे हम कोई केमिस्ट लेके बैठे हैं, चाहे हम डॉक्टर हैं, चाहे हम इंजीनियर हैं, चाहे हम किसी पे एम्प्लॉय हैं, हमें जाना पड़ेगा, हमें काम करना पड़ेगा। और दोस्तों हम करते हैं। आज ज्यादातर जूम के बहुत सारे लीडर्स होंगे क्या हम अपने सेंटर पर बैठे होंगे, हम अपने घरों पर बैठे होंगे, लेकिन उन लोगों को पूछो जो जॉब करते हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं चाहे गवर्नमेंट जॉब करते हैं, उनको सुबह ही आठ बजे पहुंचना है, उनको सुबह ही सात बजे पहुंचना है। कितनी मेहनत करते हैं वो, हमसे ज्यादा करते हैं। आप बिलीव नहीं मानोगे, मैं कल बारह बजे उठा था, परसों मैं चार बजे उठा था, क्योंकि मुझसे कोई कहने वाला ही नहीं। जब तक दिल चाहे तब तक सो। मैं सुबह नाश्ता किया कल और दोबारा से फिर सो गया। बारह बजे उठा था, वो भी एक हमारे नवे सर थे, वो मिलना चाह रहे थे, उसकी वजह से। परसों मैं चार बजे तक सोया। क्यों? क्योंकि ये डिपेंड, ये बिजनेस हमारा है, हम जितना काम करेंगे हमसे कोई कहने वाला नहीं, हमसे कोई सुनने वाला नहीं। अगर हम जॉब कर रहे होते, काश अगर मैं अपना मेडिकल स्टोर भी चला रहा होता तो सुबह भागना पड़ता मेरे को। लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग में हमने थोड़ी सी मेहनत करनी होती है, स्टार्टिंग में हमें थोड़ी मेहनत करनी होती है, लेकिन जिस तरीके से फिर एक कहते हैं ना, एक गुलाब का जो बगीचा होता है, और आपने अपने बगीचे के अंदर, अपने खेत के अंदर पौधों को लगा दिया, तो जब टाइम आता है तो धीरे धीरे कभी इस गुलाब पे फूल आएंगे, कभी उस पेड़ पर फूल आएंगे, कभी उस पेड़ पर फूल आएंगे। आपको खुद अंदाजा नहीं होगा कि आपकी कौन कौन से पेड़ पे फूल आने लगे, और उन फूलों से आप बेहतर एक इनकम कर सकते हो, उनको सेल आउट कर सकते हो। तो कहने का मतलब दोस्तों कि आज हमारे गुरुजी SAFI MOHAMMAD सर के माध्यम से आज मेरी भी एक छोटी मोटी सी टीम बन पाई है, और हमारी टीम के अंदर एक से एक बेहतर लीडर हैं, एक से एक वंडरफुल लीडर हैं। Thank you Malti ma'am, thank you. एक से बढ़कर एक लीडर हैं। अगर नॉलेज की बात की जाए तो किसी भी डॉक्टर को बिठा दो, बेहतर तरीके से उनको नॉलेज देते हैं। किसी भी डेमो की बात की जाए तो इतना बेस्ट डेमो देते हैं हमारे लीडर्स कि इतना अच्छा तो मैं भी नहीं दे पाता। मुझे बहुत खुशी होती है। ऐसा नहीं दोस्तों कि मैं जो बोल रहा हूं, मैं जानता हूं आप मुझसे भी बेहतर काम कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों सक्सेस अगर हमने ली और काफी दिनों में ली, तो उसका क्या फायदा? क्यों? क्योंकि यहाँ पे किसी ने टारगेट नहीं रखा हमारी कंपनी ने। Thank you Tabassum ma'am, thank you. हमारी कंपनी ने कोई भी टारगेट नहीं रखा, लेकिन हमें अपना गोल बनाना है। Thank you Guruji, thank you Ajay sir. आपकी जूम के माध्यम से हम बहुत कुछ सीख पा रहे हैं। Thank you Malti ma'am. तो दोस्तों मैं बता रहा था कि आज बहुत सारे लीडर्स हैं, उनके चेक नहीं बन पा रहे होंगे, लेकिन दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि कभी भी बिजनेस अप और डाउन होते रहते हैं, कोई टेंशन नहीं है। हम इस टाइम पे अपनी नॉलेज को बढ़ा सकते हैं, नॉलेज को बढ़ा सकते हैं, अपनी टीम को बिल्ड कर सकते हैं। अगर आपको बेहतर इनकम लेनी है और पर मंथ इनकम लेनी है तो आपको अपनी टीम बनानी पड़ेगी। हमें अपनी टीम बनानी पड़ेगी। अब हम और आप लोग अकेले में सोच सकते हैं कि हम कितना टाइम हो गया हमें TIENS में आए हुए और हमने कितने लोगों की टीम बना ली। Thank you Firoz sir, thank you. हमने कितने लोगों की टीम बना ली। बिजनेस होना ना होना ये एक अलग बात है, लेकिन हमें टीम बनानी है, क्योंकि काम तो कभी भी हो जाएगा आपके साथ, लेकिन अगर आपकी टीम नहीं होगी तो बेहतर इनकम नहीं आ सकती, तब तक आपके टूर नहीं हो सकते जब तक आपकी एक मजबूत टीम नहीं होगी। टूर करना चाहते हैं ना, मोस्टली सभी लोग चाहते हैं, बेहतर इनकम लेना चाहते हैं, मोस्टली सभी लोग लेना चाहते हैं, तो हमें क्या करना होगा, हमें एक मजबूत टीम बनानी होगी, बेहतर टीम बनानी होगी और आप मजबूत करना होगा। थोड़े दिन के लिए आपको अपनी वैल्यू को भूलना होगा, थोड़े दिन के लिए आपको अपनी टीम पर इस तरीके से फोकस करना होगा जैसे आज हम कुछ है ही नहीं। बस कहते हैं ना कि अपने आप को समर्पण करना है, हमें अपने आप को, हमें अपने आप को थोड़े से दिन के लिए समर्पण करना है और हमेशा ऐसे व्यक्ति के साथ रहिएगा, हमेशा ऐसे व्यक्ति के साथ रहिएगा जिसमें आपको ये तीन चीज भेंट करने की, भेंट की हो, आपका साथ, अपना समय और अपने आप को समर्पण किया हो। दोस्तों, बहुत सारे लीडर्स हैं, काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, लेकिन हम अपने आप को समर्पण नहीं कर पाते हैं। यही थोड़ी सी कमी हो जाती है कि हम सीखने के लिए कम नहीं है। चाहे हमारे अपलाइन हो, चाहे हमारे बिजनेस पार्टनर हमारे हो सकते हैं, टीम के लोग हो सकते हैं, हमें अपने आप को समर्पण करना है, हमें अपने आप को अपनी कम्युनिकेशन बना के रखना है, अपने लीडर्स की टच में कम्युनिकेशन बना के रखना है और हमें ज्यादा से ज्यादा डेप्थ तक के लीडर्स को टच में रखना है। आपको अगर बेहतर इनकम करनी है मेरे दोस्तों, तो आपको एक लाख से चार लीडरों पर फोकस करना है। चार लीडर आप अपने चुन लीजिएगा और चार लीडरों को आपको मेहनत करनी है और उन लीडर को पर मेहनत करो जिन आपका गोल है एचडी जाना, आपका गोल है एचडी जाना, और उन लोगों का भी गोल देखो जो सीरियसली एचडी जाना चाहते हैं। आप उन लोगों के साथ वर्क करिएगा, आपका साथ बहुत तेजी से वर्क होगा और उन लोगों की टीम भी बहुत तेजी से ग्रोथ होगी। काम हमें सब पे करना है, लेकिन आप अपने आप को मजबूत करना चाहते हो तो आप भी चार लोग मजबूत करिएगा। एक टीम में चार लोग आपके मजबूत होना बहुत जरूरी है। Thank you Ibrahim sir, thank you. आज बहुत सारे लीडर्स हैं हमारे, इब्राहिम सर हैं, यूसुफ सर हैं, आरिफ सर हैं, फैजान सर हैं, अजय सर हैं। अगर मैं नाम लूंगा तो इस तरीके बहुत सारे नाम हो जाएंगे। और इस तरीके से हमारे बहुत सारे लीडर्स हैं जो मैं इनको डेली देखता हूं, डेली इनको कहीं ना कहीं प्लान देते हुए, डेमो देते हुए ये कहीं ना कहीं नजर आ रहे होते हैं। इंशाल्लाह इनकी मेहनत एक दिन जरूर रंग लाएगी और एक दिन ये कामयाब होंगे। ये डिपेंड नहीं करता हमारी एजुकेशन कितनी है या हम बहुत कम नॉलेज रखते हैं। अगर इस बिजनेस में कामयाब होना है तो इस बिजनेस में हमें लगे रहना है, सीखते रहना है, लगे रहना है, सीखते रहना है, लगे रहना है, सीखते रहना, लगे रहना है और धीरे धीरे हम बहुत बड़ा काम कर सकते हैं, बहुत बड़ा काम हो सकता है हमारे साथ। हमें बस पेशेंस बना के काम करना है।
आप बिलीव नहीं मानोगे मेरे दोस्तों, अगर मैं टियांस में आया था उस टाइम पे, अब आपको अपने इनकम की बात बताऊं तो पहला जो चेक था मेरा टियांस की तरफ से तीन सौ छह रुपए का था। कोई भी हमारी डायरी को चेक कर सकता है, पासबुक को। तीन सौ छह रुपए का चेक आया था पहले महीने का। और हमारा दिमाग हो गया खराब, क्योंकि मेहनत करी हमने पूरे महीने, भागे दौड़े और तीन सौ छह रुपए आए, क्योंकि ऑलरेडी हम अपनी दुकान से बेहतर इनकम कर रहे थे। तो आप लोग भी कि तीन सौ छह रुपए में हम क्या पूरे महीने मेहनत करेंगे, लेकिन हमारे अपलाइन ऑफिसर ने बताया, समझाया, इस बिजनेस की जो ब्यूटी है, जो हकीकत है, वो मेरे को दिखाई। और उन्होंने एक मैप बनाया कि इस तरीके से डॉक्टर साहब इनकम आएगी आपको, शुरू में आपकी मेहनत थोड़ी ज्यादा रहेगी, पैसे कम आएंगे। Thank you Poonam ma'am, thank you. दूसरे महीने का चेक आया हमारा दो सौ पांच का, यानी प्लस होने की जगह और माइनस हो गया, प्लस होने की जगह और माइनस हो गया। लेकिन मेरे दोस्तों, जैसे कि मैं बता रहा था कि पहले से ऑलरेडी हम एक डॉक्टर थे और डॉक्टरी बेस पे हम काम कर रहे थे, और टियांस में भी हमें एक डॉक्टरी मिली, मल्टीप्लाई हुई, प्लस भी नहीं मल्टीप्लाई हुई, कि हम बिना पूछे किसी की बीमारी बताने लगे। तो अगर पैसे आते या नहीं आते, लेकिन हम एक्टिव इनकम पे भी काम करते टियांस में। और तीसरे महीने में बाईस सौ का आया, चौथे महीने में सात हजार का आया, पांचवें में चौदह हजार का आया। फिर हमें थोड़ा सा इंटरेस्ट आने लगा और इस चांस के माध्यम से सत्तर सत्तर हजार का चेक भी आने लगा। अगर हम शुरू के दो से तीन महीने, चार महीने के अगर चेक को देखते हम, तो शायद हम भी काम नहीं कर पाते यहाँ पे। लेकिन हमने अपने अपलाइन के टच में रहे, ज्यादा से ज्यादा इसकी नॉलेज को लेने की कोशिश करी कि हमारा बेहतर चेक कैसे बन सकता है, हम बेहतर इनकम कैसे कर सकते हैं, हमारे टूर कैसे अचीव हो सकते हैं। तो हमारे अपलाइन ने सिर्फ और सिर्फ एक ही बात बताई कि डॉक्टर साहब आपको अपनी टीम का चेक बनवाना है, आपको अपना नहीं, आपको अपने टीम के चेक को देखना है, आपको आपको टूर अपना करना है, तो आपको अपनी टीम में टूर अचीवर बनाने हैं, दोनों लेगों में टूर अचीवर बनाने हैं।
मेरे माइंड में ये सारी बातें आ गई। Thank you Asad sir, thank you. बाकी में वंडरफुल लीडर हैं हमारे असद सर, बहुत ही Baiju Shah ji, thank you sir, thank you. आपको अगर अपनी बड़ी इनकम करनी है तो आपको अपने लीडर्स के चेक बनाने हैं, उनकी इनकम करानी है। मेरे दोस्तों, अब हमने काम करना स्टार्ट किया अपने लीडर्स के चेक को बनवाने के लिए, क्योंकि अगर हम मेहनत करते तो हम सिर्फ और सिर्फ अपने आप को मेंटेन करते तो हम एक लेग मेंटेन कर सकते थे, सीधी सीधी लेग मेंटेन कर सकते थे, लेकिन हमने अपने लीडर्स के चेकों को बनवाया, उनकी दोनों लेग मेंटेन की। जैसे मैंने अपनी लेगों को मेंटेन किया, उसी तरीके से मैंने अपने दोनों लीडर्स की मेंटेन करना स्टार्ट किया, उनकी हेल्प ली। काम उनका ही था लेकिन हेल्प हमने की, क्योंकि एक बहुत ही खूबसूरत इनकम आती है TIENS में, वो होती है ट्रेनिंग इनकम। और ट्रेनिंग इनकम आती है, वो आती है हमारे, हमारे टीम के अंदर जितने भी लोग एक्टिव हैं उनका जो मैचिंग इनकम बनती है उससे आती है। और आप बिलीव नहीं करेंगे दोस्तों, आज मेरे पास 50-60 डॉलर, कभी-कभी 80 डॉलर तो सिर्फ और सिर्फ उन लीडर्स की इनकम से मेरे को आती है। यानी 10-15 हजार रुपए तो जो मेरी गाड़ी का खर्चा होता है, जो आज मैं अपनी गाड़ी का खर्चा करता हूं, वो खर्चा सिर्फ और सिर्फ उन लोगों की ट्रेनिंग इनकम से आती है। तो हमने उनके चेकों को बनवाने की कोशिश करी, उनको, उनको टूर अचीव, अचीवर बनवाया। मेहनत उनकी खुद की थी, सिर्फ और सिर्फ लगन हमारी थी। आइडिया हमारे लीडर्स लेके आ रहे हैं, मेहनत वो कर रहे हैं, तो क्या हम लग भी नहीं सकते? हम उनके साथ लगे, और जब हम लगते हैं हमारी इनकम तो आती है, हमारे लीडर्स को भी अच्छे चेक आते हैं। जब अच्छे चेक आते हैं तो आप यकीन मानिएगा, जहां से इनकम बेहतर आएगी, लेवल बढ़िया बनेगा, सम्मान बेहतर होगा, तो लीडर्स फिर खुल के काम करता है। तो मेरे दोस्तों, आपको अपने लिए नहीं, आपको अपनी टीम के बारे में सोचना है। हमें अपनी टीम के लीडर्स को आगे निकालना है।
और आप, आप अपने आप ऑटोमेटिक निकलेंगे। टियांस एक बेहतर प्लेटफॉर्म है, इसके माध्यम से पूरी हिंदुस्तान के अंदर नहीं पूरी दुनिया में बेहतर इसका बोलबाला है, इसका डंका बज रहा है। दोस्तों आज हम धीरे धीरे आप सब लोगों के माध्यम से हम जान चुके हैं कि नेटवर्क मार्केटिंग बिजनेस सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, सबसे बेस्ट बिजनेस है। किसी भी बिजनेस पे कोई भी आपदा आ सकती है, किसी भी बिजनेस को कभी भी कोई भी फ्लॉप हो सकता है, लेकिन ये डायरेक्ट सेलिंग का बिजनेस कभी भी फ्लॉप नहीं हो सकता। ये फ्लॉप तब होगा जब आप अपने आप को फ्लॉप करोगे। ये बिजनेस हमसे फ्लॉप होगा। और जहां हमारे बेहतर लीडर्स हों, बेहतर हमारे बिजनेस पार्टनर हो, हमारी टीम हो, तो ये फ्लॉप हो ही नहीं सकता। फ्लॉप के लिए आप खुद अंदाजा लगाओ, मैं अपने घर में बैठा हूं, ब्रॉन्ज लाइन लीडर है, गोल्ड लाइन की तैयारी चल रही है, मेरे घर में कितना माल होगा टियांस का? चार छह दस हजार बीस हजार का। कौन सा मैंने यहाँ पर फैक्ट्री लगा के रखी है। लेकिन अगर पे आउट की बात की जाए, बिजनेस की बात की जाए, तो बिजनेस हम वो कर रहे हैं, पे आउट हमें वो मिल रहा है जो अच्छा, अच्छे खासे किसी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को नहीं मिल रहा होगा। अब अगर इंजॉय की बात किया जाए तो जो बहुत सारे बहुत बड़ा बड़ा पैसा लगा के जो फैक्ट्रियां लगा के बैठे हैं वो भी लोग इंजॉय नहीं कर पा रहे, वो भी देश विदेश घूम नहीं पा रहे, जो इंजॉय आज हम कर पा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इस टियांस के माध्यम से। तो दोस्तों ऐसा बिजनेस हमें मिला है, गलती से हम इस बिजनेस में आ गए मेरे दोस्तों, तो हमें सीरियस होके इस बिजनेस को करना होगा। आज से तीन दिन पहले हमारे सी एस विमल सर की मीटिंग थी। गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, एक सपना होता है हम और हर एक इंसान का उस जॉब के लिए, I S P C S की जॉब के लिए हर एक इंसान का सपना होता है। और तीन दिन पहले की मीटिंग में सर बता रहे थे कि मैं अपने अपलाइनों से सीखता हूं, ये बिजनेस, ये वो बिजनेस है कि आपको ही नहीं आपकी पीढ़ियां दर पीढ़ियों को एक ऐसा बगीचा लगा के चले जाएंगे आप कि ये बगीचा कभी इसमें दीमक ही नहीं लगेगी। लेकिन स्टार्टिंग में आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। वो बता रहे थे कि मेरा पेट्रोल टैंक है मेरे पास, कॉलेज है मेरे पास, लेकिन मैं डिपेंड हूं उन मजदूरों के ऊपर। वो जिस दिन छुट्टी मार जाए वो उसी दिन फ्लॉप कर देते हैं। सारा पैसा मेरा लगा हुआ है। एक बेहतर एजुकेशन रखने के बाद, एक गवर्नमेंट एम्प्लॉय होने के बाद फिर भी डिपेंड है वो मजदूरों के ऊपर। यानी सर की बातों से मेरे को बहुत कुछ सीखने को मिला कि हम, हम तो कुछ भी नहीं है, हमारे पास ऐसा कुछ भी नहीं है, ना ही कोई नॉलेज है इतनी, ना बेहतर एजुकेशन है इतनी, ना कोई बहुत बड़ी हमारे माँ बाप की कोई पूंजी है हमारे पास। लेकिन अगर टियांस अगर हमें मिल गया है हमारे अपलाइनों के माध्यम से, किसी के भी माध्यम से अगर हमें टियांस मिल गया है, तो इससे बेहतर कोई भी हमारे पास पूंजी नहीं है, हमें किसी की जरूरत ही नहीं है। सिर्फ और सिर्फ एक चीज में इसमें हमें सक्सेस होना है, हंड्रेड वन परसेंट हमारे पास हर वो चीज होगी जिसके लिए हम चाहते हैं। तो मेरे दोस्तों, सबसे पहले इस बिजनेस को हमें सीरियसली सीखना है। और मैं बताना चाहूंगा कि जितने भी हमारे सेवन स्टार लीडर्स हैं, सेवन स्टार लीडर्स हमारे अलीगढ़ के अंदर तीन तीन चार चार जूम चलती है हमारे सेवन स्टार लीडर्स की, और मुझे बहुत खुशी होती है ये हमारे सफी सर के माध्यम से हो पाया। आज हमारे लीडर्स अपनी अपनी जूम पे अपने अपने लीडर्स को ट्रेनिंग देते हैं, क्योंकि बहुत सारी बातें होती हैं इस जूम पैनल पे हम नहीं बोल पाते, हम बेहतर नहीं बोल पाते, हमारे लीडर्स नहीं बोल पाते, हमारी लेडीज लीडर हैं बहुत सारी नहीं बोल पाती हैं। लेकिन जब चार लीडर, पांच लीडर, आठ लीडर होंगे किसी के खास, तो वो वहां पे बोल पाएंगे। और ये सबूत है हमारा फिरोजाबाद से हमारी तनवीर मैडम है, निशा खान मैडम है, ये, ये बोल नहीं पाते थे जूम पे। अगर इनका माइक अनम्यूट कर दिया जाते थे तो बोलते कम थे, हंसते ज्यादा थे। लेकिन आज फुरकान साहब की वजह से, फैजान साहब की वजह से, यूसुफ सर की वजह से फिरोजाबाद के अंदर आज ये लीडर ऐसे हैं, दो दो घंटे बोलो, दो दो घंटे की एलडीपी हमसे बेहतर एलडीपी कर पाते हैं। किससे? सिर्फ और सिर्फ सीखने से, इस जूम के माध्यम से। डेली उनका नाइट में सेशन रहता है नौ बजे। तो दोस्तों, आप सब लोग अपने जितने भी सेवन स्टार लीडर हैं, चाहे वो दिल्ली की टीम हो, अलीगढ़ की टीम हो, फिरोजाबाद की टीम हो, ऑल ओवर कहीं की भी टीम हो, आप अपने सेवन स्टार लीडर्स, आप अपनी अपनी एक टीम बनाओ, अपनी जूम पे एक मीटिंग को स्टार्ट करो। आपकी जूम में सेवन स्टार लीडर की टीम के अंदर कम से कम दस एक्टिव लीडर होते हैं। दस एक्टिव लीडर सेवन स्टार की टीम में होते हैं, अगर हम सही से वर्क कर रहे होते हैं तो। तो दस लीडर को लेके आप बिजनेस को स्टार्ट करो। इस बड़ी मीटिंग पे हमारे मोहसिन सर बहुत अच्छी नॉलेज देते हैं और इस नॉलेज को लेके आप अपनी टीम को समझाओ।
आप अपनी टीम को स्टेबल करो और बेहतर काम हो पाएगा। हमें अपने आप को मजबूत करना है तो हमें हमें अपनी अपनी टीम को मजबूत करना पड़ेगा। हमें अपने चेक को बनाना है तो हमें अपनी टीम के चेक को बनाना पड़ेगा। हमें अगर अपना टूर अचीव करना है तो हमें अपनी टीम का टूर अचीव कराना पड़ेगा। ये अभी आप बिलीव नहीं करोगे दोस्तों, ये अभी सिंगापुर मलेशिया का टूर गया है। इस टूर पर मेरे को पता था कि अलीगढ़ से इंशाल्लाह हंड्रेड परसेंट तीन लीडर जाएँगे, लेकिन ये थोड़ी सी कमी हमारे हमारी रही कि हमने सीरियसली बिजनेस को नहीं लिया, टूर को सीरियसली नहीं लिया, या हमारे लीडर्स ने इसको सीरियसली नहीं लिया, वरना यहाँ से तीन से नहीं चार लीडर जाते। लेकिन कोई नहीं, टूर आते रहेंगे जाते रहेंगे। हमें टूर आने से पहले तैयारी करनी है। नेक्स्ट टूर आएगा फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, लेकिन हमें प्लानिंग आज से करनी है। प्लानिंग आज से रखनी है कि हमें अगर टूर को अचीव करना है तो हमें अपने लोगों को कौन कौन से लीडर्स को टूर को अचीव कराना है। इनकम अपने आप आएगी। आप अंदाजा लगा सकते हो कि टूर जब आदमी अचीव करता है तो दोनों लेगें मेंटेन होती हैं, और दोनों लेगें मेंटेन होती हैं तो अच्छी इनकम आती है। इनकम की तो बात करने की जरूरत ही नहीं, सिर्फ एंजॉय करो, टीम को बिल्ड करो, पैसा अपने आप आएगा। तो thank you दोस्तों, मैं चाहता हूं इस बिजनेस को सीरियसली किया जाए और समझा जाए, सीखा जाए, सिखाया जाए, और थोड़े से टाइम में शुरू में हमें मेहनत करनी पड़ेगी। और ये वो मेहनत है कि आपको अकेले नहीं करनी, आपके टीम के लीडर्स आपके साथ होंगे, आपके अप्लायंस आपके साथ होंगे, लेकिन हमें खुद आगे चलना होगा, बढ़ना होगा। अगर हम अपलाइन है तो हमारे टीम लीडर चल रहे होंगे हमारे साथ, किसी प्रोस्पेक्टर से मीटिंग करानी है, अगर हम करा रहे हैं तो हमारे अपलाइन होंगे हमारे साथ। तो हम अकेले तो है ही नहीं है, कहीं पर भी अकेले नहीं है। और जब आप थोड़ा सा लेवल ग्रोथ कर लेंगे, एट स्टार एबव होंगे, तो आपके साथ एक कारवां होगा। और इंशाल्लाह उस टाइम पे आपको वो फीलिंग्स आएगी, आप बिलीव नहीं करेंगे कि वो फीलिंग्स आती है जब हजारों की टीम, हजारों की तादाद में लोग आपको कंधे पे लेके जा रहे होंगे स्टेज तक। बहुत सारी मालाएं पड़ रही होंगी आपको, बहुत बड़ा अचीवमेंट हो रहा होगा आपको। सच बता रहे हैं दोस्तों, आप बिलीव नहीं करेंगे, वो खुशियां वहां से मिलती हैं। तो thank you, time भी बहुत ज्यादा हो गया है और आप सब लोगों ने मेरी बातों को सुना, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, thank you. और अगर इस दौरान कोई भी मिस्टेक हुई हो, क्योंकि दोस्तों जब तक हमें, आपने भी देखा होगा कि स्कूल के अंदर वही बच्चा बेहतर कामयाब हो सकता है कि बेहतर टीचर के बीच में रहता हो, उसने डांट भी खाई हो, फटकार भी खाई, पिटाई भी खाई हो, और ज्यादातर अक्सर मैंने सुना है कि वो बच्चे बिगड़ जाते हैं जिनको ज्यादा लाड़ प्यार दिया जाता है। ये ऐसा मैंने सुना है, आपके थॉट्स अलग हो सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, आपने मेरे को मौका दिया। Thank you Shafiq sir, thank you Ajay sir, thank you all leaders, thank you all team, thank you, thank you very much, thank.
Thank you sir, thank you. और बहुत ही ज़्यादा सर वंडरफुल सर सेशन रहा आपका। आपने जो बात कही अभी जो लास्ट में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट एक सर एक सोच है कि वाकई में अगर जिस बच्चे को ज़्यादा बचपन में लाड़ से रखा जाता है, ज़्यादा प्यार से रखा जाता है, वो आगे चलकर अपनी लाइफ के कभी बड़े फैसले नहीं, नहीं ले पाता।